हथियार के साथ चुनाव प्रचार कर रहे अकबरपुर पंचायत से पुलिस ने शिवानंद और सूरजभान सिंह को किया गिरफ्तार। हथियार लेकर चुनाव प्रचार कर रहे अकबरपुर पंचायत के भावी मुखिया प्रत्याशी के पति शिवानंद सिंह के साथ साथ सूरजभान सिंह को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। इनके पास से एक राइफल और 43 गोली बरामद किया गया है। थानाध्यक्ष प्रकाश कुमार शरण ने बताया कि मंगलवार की रात को गुप्त सूचना प्राप्त हुआ कि प्रखंड के अकबरपुर पंचायत के अकबरपुर गांव में हथियार के साथ कुछ लोग चुनाव प्रचार कर रहे हैं। वरीय पदाधिकारी के निर्देशानुसार पुलिस पदाधिकारी के साथ साथ एसटीएफ का संयुक्त टीम गठित कर अकबरपुर गांव में छापामारी किया गया, जहां हथियार के साथ प्रचार करते अकबरपुर पंचायत के भावी मुखिया प्रत्याशी के पति शिवानंद सिंह, जो हिलसा थाना क्षेत्र के रसाई विगहा गांव का मूलतः निवासी है। इसके अलावे थरथरी थाना क्षेत्र के भोटुचिक गांव निवासी सूरजभान सिंह को पुलिस के द्वारा दबोच लिया गया। इनके पास से एक राइफल और 43 गोली बरामद किया गया है। गिरफ्तार दोनों के विरुद्ध हिलसा थाना में कांड दर्ज कर जेल भेज दिया गया। हालांकि गिरफ्तार भावी मुखिया प्रत्याशी पति शिवानंद सिंह ने कहा कि अपनी सुरक्षा के लिए रिश्तेदार का लाइसेंसी हथियार लेकर चल रहा था। विरोधियों के द्वारा जानबूझकर एवं साजिश के तहत फंसाने का काम किया है। पिछले चुनाव में दूसरे स्थान पर थे, इस बार पंचायत की पूरी जनमत हमारे पक्ष में है। यही कारण है कि हार के डर विरोधी के द्वारा इस तरह से फंसाने का काम किया है। न्यायालय पर पूर्ण आस्था और भरोसा है, न्याय की जीत होगी। थाना अध्यक्ष ने कहा कि बिहार में पंचायत का चुनाव हो रहा है। Nalanda जिला में भी कई प्रखंड में पहले चरण का चुनाव भी हो चुका है। हिलसा प्रखंड में नौवें चरण में चुनाव होना है। चुनाव को लेकर आदर्श आचार संहिता लागू है। ऐसे में।